हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार। बच्चों, ट्वेल्थ Accountancy में हम फर्म का समापन, Dissolution of Partnership Firm, ये वाला चैप्टर हमने कल स्टार्ट किया। मैंने आप लोगों के लिए एक वीडियो बना के भेजा इसके पहले कि फर्म का समापन जब होता है तो फर्म के समापन में और साझेदारी के समापन में क्या अंतर होता है, वो हमने इसके पहले वाली क्लास में देखा, आप लोगों ने देखा होगा। बच्चों, साझेदारी का समापन मतलब साझेदारों के बीच जो समझौता होता है उसमें परिवर्तन होना, और फर्म का समापन मतलब संबंधों का समाप्त हो जाना। ये साझेदारी के समापन में और फर्म के समापन में अंतर होता है। फिर हमने एक और चीज देखी थी कि जब फर्म का समापन होगा इसका मतलब व्यवसाय बंद हो जाएगा। व्यवसाय बंद होना मतलब जितने भी खाते आपके चालू है उन समस्त खातों को बंद करना होगा। बंद करने के लिए हम चिट्ठे में जितनी भी संपत्तियां हैं, दायित्व हैं, उन्हें वसूली खाते में ट्रांसफर किया जाएगा और फिर उनसे वसूली करके दायित्व का भुगतान किया जाएगा और जो राशि बचेगी उसे हम साझेदारों में उनके पूंजी खातों में ट्रांसफर कर देंगे। ठीक है, तो आज हम, अ, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन लेकर के आए हैं कि जब वसूली खाता बनाने को आएगा तो किस प्रकार से हम उसको बनाएंगे। अभी क्योंकि नेक्स्ट 19 सितंबर से हमारा क्वार्टरली एग्जाम स्टार्ट होने वाला है, तो यहाँ तक का कोर्स वसूली खाता मतलब फर्म के समापन तक का कोर्स हमारा आने वाला है। ठीक है, तो इसके पहले हम कर चुके हैं, अब फर्म के समापन का चल रहा है। सैटरडे तक इसको समाप्त करके मंडे से फिर हम नेक्स्ट वीक में टोटली हम परीक्षा की तैयारी करने वाले हैं, जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन की तैयारी होगी। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जितने भी हमारे जो, अ, क्वेश्चन बैंक आया हुआ है वो हम करेंगे। वैसे लास्ट ईयर भी मैंने पूरा कोर्स पढ़ाया था, उसके जो प्लेलिस्ट आप देखेंगे तो उसमें आपको मिल जाएगा। साथ ही लास्ट ईयर जो क्वेश्चन बैंक आई थी उसको भी मैंने पूरा हल करवाया। फिर, अ, पिछले वर्षों के जितने भी, अ, इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो बोर्ड एग्जाम के पेपर हैं उनको भी सॉल्व कराया। आप यदि Chouhan Academy KNW का यूट्यूब चैनल को जब आप सर्च करेंगे तो आपको खजाना मिलेगा वहाँ पर, मतलब बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेगी वहाँ पर, जहाँ से आप तैयारी अपनी बहुत ही बढ़िया तरीके से कर सकते हो। बोर्ड एग्जाम के लिए भी मैंने 20 आउट ऑफ 20 ऐसे वीडियो बनाए थे जिसमें कि, अ, 32 आउट ऑफ 32 मतलब 32 में से 32 ऐसे ऑब्जेक्टिव मैंने तैयार करवाए थे। ठीक है, तो इस बार भी हम वैसे ही तैयारी करने वाले हैं, लेकिन पहले हम हमारा कोर्स कंप्लीट कर लें। सितंबर में हमारा जो कोर्स होने, होना चाहिए वो है फर्म का समापन, यहाँ तक होना चाहिए। तो हमने आज हमने एक पहले वीडियो देख लिया होगा आप लोगों ने, अब ये सेकंड वीडियो है, इसमें हम वसूली खाता किस प्रकार से बनाने वाले हैं वो देखेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। Chouhan Academy KHANDWA में आप सभी का स्वागत है। ठीक है, देखिए तो हमारा जो पहला ही क्वेश्चन है आज का, और वो है देखिए साझेदारी फर्म का विघटन, और उसमें रिलेटेड क्वेश्चन है कि एक्स, वाई और जेड तीन साझेदार हैं, उनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशो पाँच, तीन और दो है। ठीक है, उन्होंने साझेदारी फर्म का विघटन करने का निश्चय किया। विघटन की तारीख है इकतीस दिसंबर 2018। उस दिन इकतीस दिसंबर 2018 को उनका चिट्ठा दिया गया है कि उनके पास दायित्व कौन-कौन से हैं, लेनदार हैं। अब लेनदार बाहरी दायित्व हो गया। दूसरा एक्स का ऋण खाता, भाई एक्स तो पार्टनर है, घर का आदमी है, उसका ऋण है, मतलब ये आंतरिक दायित्व हो गया। मैंने आपको बताया था कि जब आप भुगतान करने जाएँगे तो सबसे पहले बाहरी दायित्वों का भुगतान किया जाता है, उसके बाद आंतरिक दायित्वों का भुगतान होता है। इसीलिए हम पहले यहाँ पर एक्स का ऋण खाता, मतलब एक्स घर का आदमी है, उसको बाद में पेमेंट करेंगे। फिर पूंजी तो उनकी पूंजी खाते में जाती है, मतलब वसूली खाते में कौन सी चीज जाने वाली, केवल लेनदार। फिर इधर संपत्तियों में रोकड़, स्टॉक, देनदार, प्राप्ति पत्र, फर्नीचर। आप लोगों को मैंने बताया था कि बैंक और रोकड़ ये दो को छोड़ देंगे और बाकी सारी संपत्तियों को हम वसूली खाते के डेबिट साइड में ट्रांसफर कर देंगे, इनको डेबिट में और ये बाहरी दायित्व तो जो भी है उनको क्रेडिट में। उसके बाद अगली स्टेप क्या बताई थी, अगली स्टेप बताई थी कि जो वसूली होगी स्टॉक देनदारों से सत्रह हजार बाईस हजार रुपए वसूल हुए, उसको वसूली खाते के क्रेडिट में बैंक के रूप में। फर्नीचर द्वारा वाई द्वारा पुस्तक मूल्य पर ले लिया गया। भाई यदि कोई साझेदार किसी संपत्ति को लेता है तो उसका पूंजी खाता क्रेडिट में क्या लिखेंगे, बैंक की जगह वाई का पूंजी खाता लिखेंगे। समापन व्यय दो हजार रुपए हुए, भाई जो व्यय है वो डेबिट में लिखा जाएगा वसूली खाते के डेबिट में। और भाई आप लेनदारों के बारे में तो कुछ बोला ही नहीं है कि भाई लेनदारों को भुगतान करना है कि नहीं करना है। जब प्रश्न मौन हो इस मामले में तो हम मान लेंगे कि लेनदार सत्ताईस पाँच सौ के थे और उनको सत्ताईस पाँच सौ रुपए भुगतान किया गया। ठीक है, और इस प्रकार से हम क्या बनाने वाले हैं, वसूली खाता। अब यहाँ बोला है कि आवश्यक जर्नल प्रविष्टियाँ कीजिए, कर सकते हैं, आवश्यक जर्नल प्रविष्टियाँ भी आप कर सकते हैं, वसूली खाता भी बना सकते हैं। हम वसूली खाता बनाना सीखते हैं, जर्नल प्रविष्टि में आप कंफ्यूज हो जाएँगे। वसूली खाता बनाएँगे, वसूली खाता किस प्रकार से बनाया जाता है उसको हम देखते हैं। ठीक है, तो देखिए, तो वसूली खाता या Realisation Account, उसका फॉर्मेट क्या है आप लोगों को पता है, बना लेते हैं फटाफट। आज।
ग्रीन बोर्ड लिया है, ठीक है, जैसे ब्लैक बोर्ड होता है उसी प्रकार से आज हमने ग्रीन बोर्ड सिलेक्ट किया है। किस प्रकार से आपको लग रहा है ग्रीन बोर्ड पे पढ़ना, वो आप कमेंट करके बताना, ताकि हम नहीं तो बोर्ड चेंज कर देंगे। हमारे पास कलरफुल बोर्ड है, बहुत सारे बोर्ड हैं, है ना। चलिए अब सबसे पहले हम क्या लिखने वाले हैं, वसूली खाता मतलब Realisation Account, Realisation Account कौन सी तारीख को बना रहे हैं हम, एज ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2018। इधर क्या आएगा, वही पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर और अमाउंट, डेबिट और क्रेडिट, ठीक है। ये तो हो गया हमारा खाते का फॉर्मेट हो गया। अब हम सबसे पहले क्या लिखने वाले, मैंने आप लोगों को बताया था कि जब भी हम वसूली खाता बनाएँगे तो हमारे सामने प्रश्न के रूप में रहेगा बैलेंस शीट मतलब चिट्ठा। तो चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में जितनी भी संपत्तियाँ होगी, रोकड़ और बैंक को छोड़ के वो समस्त संपत्तियों को उठा के हम यहाँ लिख देंगे। कहां पर, डेबिट साइड में लिख देंगे। किस रूप में, टू सन्ड्री असेट्स, विविध संपत्तियां, ठीक है, विविध संपत्तियां। अब कौन कौन सी है, रोकड़ को छोड़ दो, स्टॉक कितने रुपए का है, 17,500 अंदर लिखना पड़ेगा आपको। उसके बाद में डेटर मतलब देनदार, ये कितने का है, 24,000 का, इसको भी अंदर लिखना पड़ेगा। इसके बाद में है बिल्स पेबल मतलब प्राप्य पत्र, इसको भी अंदर लिखेंगे। और उसके बाद में है फर्नीचर। ये हमने लिस्ट बना ली। सबसे पहला काम हमें करना है संपत्तियों की लिस्ट बनाना है। हमने लिस्ट बना ली, इतनी संपत्तियों को चिट्ठे से हम वसूली खाते में ले आए, मतलब अब ये खाता बंद हो गया। टोटल कितनी हो गई, जीरो जीरो फाइव नहीं फाइव और फाइव जीरो, ठीक है। फिर, अ, पाँच और पाँच दस हो गया, आठ और चार बारह और तीन पंद्रह, दो तीन और एक चार, ठीक, बीस तीस चालीस चौवालीस पैंतालीस, पैंतालीस हजार रुपए की आपके पास संपत्तियाँ हैं जिनको, जिनसे आपको पैसा वसूल करना है।
अब इधर हम आएंगे, दायित्व पक्ष में से क्या उठाएंगे हम, बाहरी दायित्व को उठाने वाले हैं। बाहरी दायित्व इसमें क्या दिया है, केवल क्रेडिटर दिए हैं, तो हम सीधे सीधे क्रेडिटर लिख देंगे सत्ताईस हजार पाँच सौ। अब यहाँ पर हम यदि ज्यादा दायित्व होते तो हम सन्ड्री लाइबिलिटीज भी लिख सकते थे, लेकिन हमने केवल क्रेडिटर्स लिखा क्योंकि एक ही है वो। सत्ताईस हजार पाँच सौ, ये पहली स्टेप पार कर ली हमने। संपत्तियों को डेबिट में लिख दिया, दायित्वों को क्रेडिट में लिख दिया। अब इनसे वसूली करना है, मतलब अब इनसे जो वसूली होगी उसको हम यहाँ लिखने वाले हैं, किस रूप में, बाय बैंक। अब ये पैसा आपको कहां मिलने वाला है, प्रश्न बैलेंस शीट के नीचे। स्टॉक और देनदारों से सत्रह हजार और बाईस हजार रुपए वसूल हुए, मतलब स्टॉक और देनदार, स्टॉक से सत्रह हजार और डेटर, डेटर से बाईस हजार रुपए, ठीक है। फर्नीचर वाई द्वारा ले लिया गया। अब भाई लिस्ट में तो क्या-क्या दिया गया है, स्टॉक, देनदार, प्राप्य पत्र, फर्नीचर। प्राप्य पत्र के बारे में कुछ क्यों नहीं कहा गया? जब प्राप्य पत्र के बारे में कुछ नहीं कहा गया है तो क्या लिखेंगे कि नहीं लिखेंगे? बिल्कुल लिखेंगे। हम इसको मान लेंगे कि इसको उसी के पुस्तक मूल्य पर रख लिया गया तीन हजार रुपए पर। तीन चार संपत्तियां हैं, दो के बारे में कहा गया था, फर्नीचर को तो वाई ने ले लिया, तीसरे के बारे में बोला गया नहीं था तो हम मान लेंगे उसको उसी मूल्य पर रख लिया गया। बीस, तीस, चालीस, दो बयालीस हजार रुपए आपको कैश मिला। अब हमने ये देखा था कि भाई जिससे वसूली होगी तो बैंक के रूप में आएगी, लेकिन वाइस कैपिटल, अब फर्नीचर को किसने रखा भैया, वाई ने रखा, इसका मतलब वाई का पूंजी खाता डेबिट हो गया। और यहाँ ब्रैकेट में लिख देंगे कि वाई ने क्या लिया है, फर्नीचर लिया है, इसलिए हमने उसका पूंजी खाता डेबिट किया है। फर्नीचर कितने रुपए का है, पांच सौ रुपए का ले, ठीक। अब ये हो गई संपत्तियों से वसूली। हमने पहले संपत्तियों की लिस्ट बनाई, कितनी संपत्तियों से पैसा वसूल करना है, इतने दायित्वों को भुगतान करना है। अब हम संपत्तियों की वसूली करने गए तो संपत्तियों से इतनी राशि वसूल हो गई। अब हमें दायित्वों का भुगतान करना है, तो दायित्वों के भुगतान में कौन है भैया, लेनदार है, मतलब बाय बैंक अकाउंट। लेनदार को आपने पेमेंट किया। लेनदारों के बारे में तो यहाँ प्रश्न में कुछ दिया ही नहीं है, नहीं दिया है, फिर भी आप ये मान लेंगे कि लेनदारों को पूर्ण भुगतान किया गया। कितने के लेनदार है, सत्ताईस हजार पांच सौ।
और क्या चीजें, एक चीज और ध्यान रखेंगे, बैंक अकाउंट। भाई ये यहाँ लिखना जरूरी है कि ये बैंक किसके लिए है, क्रेडिटर के लिए, और ये किस लिए है, रियलाइजेशन एक्सपेंसेस के लिए। वसूली पर व्यय कितने हुए, समापन व्यय दो हजार रुपए, दो हजार रुपए वसूली का व्यय हुआ। ठीक है, अब हमारा प्रश्न यहाँ पर समाप्त हो गया, मतलब वसूली जितनी होना था उतनी हो गई। अब हम क्या करने वाले हैं, अब हम वसूली पर लाभ हो रहा है या हानि हो रही है इसको हम लिखने वाले हैं। ठीक, चलिए सबसे पहले देखो ये वसूली है, ये पक्ष बड़ा होगा तो लाभ इधर लिखा जाएगा, लाभ होगा। यदि डेबिट पक्ष बड़ा होगा तो हानि होगी और उसको इधर लिखी जाएगी। जोड़ लेते हैं हम इसको, टोटल कर लेते हैं कितना हो रहा है, सत्ताईस पाँच सौ बयालीस हजार और पाँच सौ, ये हो गया अट्ठाईस दो तीस और चालीस सत्तर हजार रुपये हो गया। मतलब हमारा जो वसूली वाला पक्ष है सत्तर हजार का है। इधर देखते हैं चालीस बीस साठ सत्तर दो बहत्तर चौहत्तर हजार पाँच सौ। भैया ये बड़ा दिख रहा है मुझे तो, चौहत्तर हजार पाँच सौ। कौन सा पक्ष बड़ा है, डेबिट पक्ष बड़ा है, क्लियर दिख रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि डेबिट पक्ष बड़ा होने से आपको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। Transfer to, transfer to partners capital account, ये जो हानि है चार हजार पाँच सौ रुपये की हानि है, ये साझेदारों के पूंजी खातों में ट्रांसफर कर दी जाएगी। और ये हो गया चौहत्तर हजार पाँच सौ। कौन कौन साझेदार हैं, एक्स वाई जेड, तीनों में चार हजार पाँच सौ को आप बांट देंगे। किस रेशो में बांटेंगे, पांच अनुपात तीन अनुपात दो में, five is to three is to two. ठीक है, चार हजार पाँच सौ गुणित ए का एक्स वाई जेड, एक्स का हिस्सा है पाँच, टोटल हिस्से हैं दस, ये कट गया, कितना आएगा, पचम पच्चीस, पचों का बीस और दो बाईस, बाईस सौ पचास की जो हानि है कौन वहन करेगा, एक्स। वाई के हिस्से में कितना आएगा, चार हजार पाँच सौ गुणित तीन बटे दस, तीना पंजे पंद्रह, तीन चौकू बारह और एक तेरह, तेरह सौ पचास रुपए की हानि कौन वहन करेगा, वाई करेगा। चार हजार पाँच सौ गुणित दो बटे दस, नौ सौ रुपए की हानि कौन वहन करेगा? जेड करेगा। तीनों को यदि आप जोड़ेंगे तो चार हजार पांच सौ होना चाहिए। दो और एक तीन, तीन और एक चार हजार पांच सौ रुपये। तीनों को यदि जोड़ेंगे तो चार पांच सौ होगा। ठीक है, ये है हमारा Realisation Account, वसूली खाता। यहाँ पर डेबिट पक्ष बड़ा होने पर हानि आएगी जो कि साझेदारों के पूंजी खाते में डेबिट साइड में ट्रांसफर हो जाएगी। ठीक है, इसमें तीन स्टेप है। पहले स्टेप में अब हम उसको, आ, उसको हाईलाइट कर देते हैं। देखिए, पहले स्टेप में आपने किया, संपत्तियों की लिस्ट बना ली और इधर दायित्वों की लिस्ट बना ली। चिट्ठे में से संपत्तियों को आप ले आए, इधर दायित्वों को ले आए। दूसरे स्टेप में आपने संपत्तियों से वसूली कर ली बैंक के रूप में और किसी साझेदार ने खरीद ली। उसी वसूली में से आपने जितने भी आपके दायित्व थे उनका भुगतान कर दिया, जिसमें वो समापन के व्यय भी आ गए। अब जो पैसा बचा वो या तो लाभ होगा, नहीं बचा तो हानि होगी। तो तीसरे स्टेप में बैलेंस निकालना आता है, शेष निकालना आता है। पहली स्टेप में लिस्ट बनाओ, दूसरी स्टेप में पेमेंट करो, तीसरी स्टेप में शेष निकाल दो। ठीक है, ये है वसूली खाते का फॉर्मेट। क्लियर? I hope आपको समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आ गया, नहीं समझ में आया तो और हम देखेंगे। ठीक है, तो ये था हमारा ग्रीन बोर्ड। अब हम एक और दूसरा लेते हैं, हाँ ये वाला लेकर देखते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू दिख रहा है? क्वेश्चन नंबर टू बोले है ना लाइट। हम्म, देखिए क्वेश्चन नंबर टू में दिया है कि ए एक फर्म में ए और बी समान साझेदार थे। एक फर्म है, ए और बी दोनों बराबर बराबर इक्वल पार्टनर है। उनका चिट्ठा इकतीस दिसंबर अट्ठारह को दिया गया है। तो चिट्ठा दिया है मतलब लेनदार, संचय कोष, बी की पत्नी का ऋण, तो पार्टनर ए और बी है। अब यहाँ पर किसका ऋण है? बी की पत्नी का, मतलब बी की पत्नी तो बाहरी व्यक्ति हो गई, इसलिए लेनदार भी बाहरी दायित्व है, बी की पत्नी का ऋण भी बाहरी दायित्व है। संचय कोष ये तो जमा किया हुआ पैसा है जो कि साझेदारों के बीच में बांटा जाएगा, उनके पूंजी खाते में जमा हो जाएगा वो।
ए का ऋण ये तो घर का व्यक्ति है, इसको बाद में देंगे, इसको वसूली में नहीं ले जाएंगे, और पूंजी तो पूंजी खाते में जाएगी। अब हम आएंगे संपत्ति पक्ष में, क्या बताया था, रोकड़ बैंक दोनों को छोड़ देंगे, रोकड़ को छोड़ दो। इसके बाद जितनी भी संपत्तियां हैं वो सारी संपत्तियों को वसूली खाते के डेबिट में ले जाएंगे। कौन कौन सी है, रहतिया, प्राप्ति पत्र। अब आया हमारे सामने देनदार। अब आपके सामने समस्या हमारे सामने आ गई कि सर देनदार सोलह हजार के हैं और उसमें से संचय आठ सौ घटाया तो पंद्रह दो सौ, तो पंद्रह दो सौ लिखे कि सोलह हजार लिखे? आपको सोलह हजार लिखना है। आपको जो देनदार कितने लिखना है, सोलह हजार जो अंदर वाले हैं वो। तो फिर आठ सौ रुपये ये कहाँ जाएंगे भाई? ये घट रहा है, मतलब ये अपोजिट वाली मद है, मतलब ये दायित्व है, ये जो संपत्ति में से घटाया जा रहा है मतलब वो आपके सामने वाला विरोधी पक्ष का है। तो संचय क्या हो गया, दायित्व हो गया, और ये दायित्व कहाँ जाता है, डेबिट क्रेडिट में जाता है, वसूली खाते के क्रेडिट में जाएगा। तो ये संचय को आप क्रेडिट में लिख दोगे, ठीक है। फिर ये फर्नीचर और भवन ये तो हम लिख ही देंगे। अब इनसे क्या वसूली हुई है देख लेते हैं। उन्होंने उक्त तिथि को फर्म का विघटन किया, संपत्तियों से क्या वसूली हुई, भवन से बीस, फर्नीचर से ग्यारह आठ सौ, देनदारों से चौदह चार सौ, प्राप्ति पत्र से छप्पन सौ, स्टॉक से ग्यारह चार सौ, ये वसूली हुई। अब लेनदारों को चार प्रतिशत बट्टे पर भुगतान कर दिया गया। भाई लेनदारों, उस पर पहले वाले प्रश्न में तो दिया ही नहीं था कि लेनदारों को भुगतान करना है कि नहीं करना है, उन्होंने कुछ बोला नहीं था तो हमने पूर्ण भुगतान मान लिया। अब यहाँ दे रहे हैं कि लेनदारों को चार परसेंट डिस्काउंट पर पेमेंट किया गया, मतलब जितने के लेनदार हैं उसमें से चार परसेंट आपको कम भुगतान करना है। देवी पत्र तथा बी की पत्नी के ऋण का भुगतान कर पूर्ण कर दिया गया है, मतलब देवी पत्र और बी की पत्नी के ऋण का भुगतान कर दिया गया है। विघटन के व्यय बारह सौ रुपए हुए। आवश्यक जर्नल प्रविष्टि कर ले, मतलब आपको यहाँ पर वसूली खाता बनाना है, ठीक है। अब हम यहाँ बनाएंगे वसूली खाता। अब भैया आप लोगों के सामने एक नया एक्सपेरिमेंट, एक नया बोर्ड आपके सामने आ गया है, ठीक है। अलग अलग कलर, किसी को लग रहा होगा कि ये तो आइसक्रीम का जो चोकोबार आती है उसका कलर है। फॉर्मेट तो हमारा डिसाइड है। अब यहाँ पर भी व्हाइट कलर ही डिसाइड अच्छा लगेगा, है ना। चलिए वसूली खाता या।
Realisation account as on thirty first, कब है भैया ये? दिसंबर 2018। क्रेडिट, डेबिट, पर्टिकुलर अमाउंट, पर्टिकुलर और अमाउंट, ये हमारा बन गया फॉर्मेट। ठीक, अब हम इसमें लिखने वाले हैं, सबसे पहले क्या लिखेंगे आपको मालूम है। सबसे पहले हम लिखेंगे चिट्ठे के संपत्ति पक्ष की संपत्तियों को लिखने वाले हैं। संपत्ति पक्ष में संपत्तियां, रोकड़, बैंक और डूबत ऋण प्रावधान, इनको तीन को छोड़ के बाकी सारी संपत्ति हम लिख लेंगे। किस रूप में लिखेंगे? टू, क्योंकि विविध संपत्तियां हैं, सन्ड्री असेट्स, विविध संपत्तियां कौन कौन सी है? सबसे पहले तो स्टॉक है, उसको लिखो। कितने का स्टॉक? बारह हजार। फिर bills payable, bills receivable, sorry, प्राप्ति पत्र छह हजार के। उसके बाद डेटर मतलब देनदार अट्ठारह हजार, सोलह हजार, सोलह हजार, सॉरी सोलह हजार। ठीक, उसके बाद में फर्नीचर। ये हम क्या कर रहे हैं, ये हम संपत्ति पक्ष की जो, आ, जितनी भी संपत्तियां हैं उनकी हम लिस्ट बना रहे हैं, है ना। अभी वसूली नहीं हुई है, हम लिस्ट बना रहे हैं तेरह हजार आठ सौ। और बिल्डिंग है, बिल्डिंग सोलह हजार रुपए का। ठीक, ये बन गई हमारी लिस्ट। अब टोटल कर लो, बारह पे दस, बीस, तीस, चालीस, उनपचास, पचास, पचपन, पचपन, पाँच, साठ, इकसठ, बासठ, तिरसठ, तिरसठ हजार आठ सौ, तिरसठ हजार आठ सौ रुपए की आपकी संपत्तियां हैं। अब दायित्व पक्ष में से क्या-क्या उठाने वाले हम, तो सबसे पहले यहाँ भी लिख दो, क्योंकि दो तीन दायित्व हैं, इसलिए आप सन्ड्री लाइबिलिटीज लिख सकते हैं, है ना। जहाँ दो तीन आ जाए तो वहां पर आप सन्ड्री लाइबिलिटीज लिख सकते हो। क्रेडिटर्स हैं दस हजार रुपए के, ठीक। फिर है बीस वाइफ लोन, मतलब बी की पत्नी का ऋण, क्योंकि बी की पत्नी कोई साझेदार थोड़ी ना है। और आएगा बिल्स पेबल, बिल्स पेबल है दो हजार। और एक चीज आएगी यहां पर, क्या आएगा? बैड डेट रिजर्व, मतलब डूबत ऋण प्रावधान आठ सौ रुपए का। ये आपके सामने आ गए विविध दायित्व, ठीक है। ये तीन तो हम लिख लेंगे, लेकिन क्या आएगा भाई, यहाँ पर दो कंफ्यूजन का, बी की पत्नी का ऋण और ए का ऋण। ए तो साझेदार इसलिए घर का व्यक्ति उसको बाद में देंगे, लेकिन बी की पत्नी बाहरी है इसलिए उसको हम पहले देना पड़ेगा। तो लेनदार, बी की पत्नी का ऋण, देय विपत्र और बीडीआर मतलब डूबत ऋण प्रावधान जो देनदारों में से हमने घटाए नहीं है उनको यहाँ पर लिखना है। अब कितने हो गए ये, दस और चार चौदह, दो सोलह हजार आठ सौ रुपए के दायित्व हैं। लेकिन, लेकिन हमें यहाँ ये ध्यान रखना है कि जो आठ सौ रुपए की ये जो डूबत ऋण प्रावधान है इनका भुगतान थोड़ी ना करना है। आपको यहाँ लिखना जरूर है दायित्व में, लेकिन भुगतान इन तीन का करना है, इसका भुगतान नहीं करना है, ये ध्यान रखना। अब ये पहली स्टेप, पहला पड़ाव पार कर लिया, संपत्तियों की लिस्ट बना ली, दायित्वों की लिस्ट बना ली। अब संपत्तियों से वसूली के लिए इधर आ जाएंगे। क्या लिखा है, क्या क्या वसूली हुई, बाय बैंक अकाउंट, ठीक। क्या क्या वसूली हुई भैया, भवन से बीस हजार मतलब बिल्डिंग से ट्वेंटी थाउजेंड, फिर ये फर्नीचर से ग्यारह आठ सौ, फर्नीचर ग्यारह हजार आठ सौ, डेटर से चौदह चार सौ, चौदह हजार चार सौ, फिर है प्राप्ति पत्र से छप्पन सौ, बिल रिसीवेबल से छप्पन सौ और स्टॉक से ग्यारह चार सौ, स्टॉक से ग्यारह हजार चार सौ। अब मिला लो, यहाँ कितनी है, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ मिला लो एक दो तीन चार पाँच, बराबर जोड़ लेंगे हम, बीस और दस तीस, दस चालीस पचास, इक्यावन छप्पन चार साठ इकसठ, इकसठ बासठ हजार दो सौ, बासठ हजार आठ सौ, तिरसठ हजार दो सौ, तिरसठ हजार दो सौ रुपये की वसूली हुई। इतनी वसूली हो गई। अब भुगतान तरफ जाएंगे भाई, संपत्तियों की वसूली हो गई, अब दायित्वों का भुगतान करेंगे। दायित्वों में क्या लिखा है, लेनदारों को चार परसेंट डिस्काउंट पर भुगतान किया गया है भैया, टू बैंक अकाउंट, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम लिखेंगे क्रेडिटर। अब क्रेडिटर कितने के हैं, क्रेडिटर हैं।
दस हजार के। दस हजार का चार परसेंट कितना हो गया? चार सौ रुपये। मतलब आपने नौ हजार छह सौ रुपये पेमेंट किया। ठीक, इसके बाद, इसके बाद क्या लिखा है? देवी पत्र और बी की पत्नी का ऋण का भुगतान कर दिया गया है। देवी पत्र और बी की पत्नी मतलब B's wife, B's wife loan, ठीक है, बी की पत्नी का ऋण कितना है? चार हजार। बिल्स पेबल दो हजार। क्या बचा? अभी मैंने बताया था बीडीआर, इसका भुगतान नहीं करना है क्योंकि ये तो जो संदिग्ध ऋण है उनके लिए हमने प्रावधान बनाया है। प्रावधान बनाया है मतलब ये पैसा आपके पास जमा है, ये भुगतान नहीं करने का है। यदि जरूरत पड़ी तो इसका उपयोग किया जाता है, नहीं जरूरत पड़ती है तो इसको पैसे को बांट लिया जाता है। वैसे भी ये प्रॉफिट मतलब लाभ वाले पक्ष में तो ये आठ सौ रुपये ऑलरेडी लाभ में जुड़ जाएगा और उनके पूंजी खातों में ट्रांसफर हो जाएगा। अब क्या बचा? अब बचा विघटन व्यय। आप रियलाइजेशन एक्सपेंसेस को यहां भी शामिल कर सकते हो। बारह सौ रुपये आप जोड़ दो, नौ चार तेरह दो पंद्रह सोलह हजार आठ सौ। ये हो गया दूसरा पड़ाव पार। संपत्तियों से वसूली हुई तिरसठ दो सौ और आपने भुगतान किया सोलह हजार आठ सौ। हिसाब बराबर। ये संपत्तियों की लिस्ट, ये वसूली हो गई, ये दायित्वों के लिस्ट, ये भुगतान हो गया। अब जो पैसा बचेगा वो साझेदारों में बांट देंगे। जोड़ लो। अब अब हम निकालेंगे बैलेंस। चलिए, ये पक्ष बढ़ा रहा तो लाभ, ये पक्ष यदि बढ़ा रहा तो हानि। पहले देख लेते हैं, पहले हम डेबिट पक्ष ही देख लेते हैं क्योंकि इसके पहले वाले प्रश्न में हमें ऐसे ही लगा था। तो तिरसठ हजार आठ सौ, सोलह हजार आठ सौ, तो साठ और दस सत्तर, सत्तर और छः और तीन नौ उनहत्तर, सत्तर हजार छः सौ। नहीं यार गलत है, साठ दस सत्तर, सत्तर साठ दस सत्तर उनासी, अस्सी हजार छः सौ। अभी गलती हो जाती ना, छः साठ और दस सत्तर, सत्तर उनासी अस्सी, अस्सी हजार छः सौ। अब ये साठ दस सत्तर उनासी और अस्सी, मतलब ये अस्सी हजार छह सौ हो रहा है और ये अस्सी हजार हो रहा है, मतलब छह सौ का ही अंतर है। बहुत बढ़िया, मतलब ये जो लॉस हो रहा है वो कितने रुपए का हो रहा है, छह सौ रुपए का हो रहा है, अस्सी हजार छह सौ। ये हम बांट देंगे किसमें, ए और बी में बांट देंगे। किस अनुपात में बांट देंगे, बराबर रेशो है, मतलब 300 300 दोनों में बांट देंगे, बराबर समान अनुपात में साझेदार। ये बन गया भैया हमारा वसूली खाता। बहुत इजी है। अभी क्वार्टरली में आएगा, क्वार्टरली में आएगा, बोर्ड एग्जाम में नहीं आने वाला। बोर्ड एग्जाम में तो उसका ब्लू प्रिंट अलग ही है, ठीक है। चलिए दो प्रश्न हमारे हो गए, आप लोगों को समझ में आ रहा होगा या आ गया होगा, नहीं आया होगा तो फिर अगले प्रश्न में देखेंगे, ठीक है। एक और सवाल कर ले कि दो काफ़ी है, ये आज के लिए दो प्रश्न काफ़ी है, ठीक है, क्योंकि इसके आगे फिर प्रैक्टिस भी करना है आप लोगों को, तो आप लोग प्रैक्टिस करिएगा। कल फिर हम आगे के क्वेश्चन देखेंगे, ठीक। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे आप लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। भाई व्हाट्सएप पर ढेरों मैसेज आते हैं, बिना पढ़े हम उसको शेयर कर देते हैं, ठीक है। तो जो काम की चीज़ नहीं है फिर भी हम उसको शेयर कर देते हैं, तो ये तो काम की चीज़ है। जो बच्चा कोचिंग नहीं जा पा रहा है, पढ़ नहीं पा रहा है, तो उसके लिए फ्री क्लासेस है हमारी। आप ये वीडियो यदि उसको शेयर करते हैं, उसको हमारे पिछले साल के भी बहुत सारे ढेरों वीडियो वो भी देख सकता है, वो पूरे शुरू से पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकता है। साथ में पीडीएफ नोट्स, Chouhan Academy Khandwa का जो प्ले स्टोर पर जो ऐप है, उस ऐप पर आपको पीडीएफ नोट्स भी मिलेंगे फ्री में, तो वो उससे आप क्वेश्चन आंसर की तैयारी कर सकते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप की तैयारी, पूरी फुल कंप्लीट तैयारी बिजनेस स्टडी और Accountancy की, ठीक है। तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें और नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक। कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए गुड नाइट, बाय बाय।